मतदान करना बहुत ज़रूरी है।
बीजेपी सरकार आई, बहुत से चेंजेस आए हैं।
जो सांसद अजय भट्ट जी, वो ही जीतेंगे यहाँ पर।
ये मेरे चोट लगी थी, आज मेरे पास आयुष्मान नहीं होता तो मैं इलाज भी कहाँ से करवाता। यहाँ तो प्राइवेट वालों ने दस लाख रुपए मांग दिए थे।
नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका JJN News की एक और खास ग्राउंड रिपोर्ट में। लोकसभा चुनाव का मौका है और नैनीताल उधम सिंह नगर में यानी कि यहाँ पर उन्नीस तारीख को मतदान जो है वो होने वाला है। तो आज JJN की टीम धरातल पर निकली है, जनता से बात करेगी और जानेंगी कि कितने जागरूक है जनता मतदान को लेकर, क्या उन्हें पता है कि एक वोट कितना ज़रूरी है। ऐसे तमाम सवाल जो हैं आज हम जनता के बीच जाएंगे, जनता से पूछेंगे और देखते हैं कि हल्द्वानी की जनता क्या इस बार मतदान करेगी या फिर नहीं, और मतदान को लेकर जनता का क्या विचार है ये भी आज इस रिपोर्ट में आपको दिखाएंगे। नमस्कार, आपका नाम?
नमस्कार। राहुल।
इस बार मतदान हल्द्वानी में कितनी तारीख को है सर?
उन्नीस को बता रहे हैं।
उन्नीस को बता रहे हैं, कंफर्म नहीं है?
कंफर्म का नहीं पता, उन्नीस को अनाउंसमेंट तो हो रहा था, उन्नीस तारीख को है।
उन्नीस को ही है, कंफर्म है। तो आपको पता है कि यहाँ से कौन कौन से प्रत्याशी खड़े हैं?
अभी इतना तो नहीं पता है, इतना पता है बीजेपी से तो अजय भट्ट खड़े हैं,
और कांग्रेस से प्रकाश जोशी खड़े हैं और निर्दलीय भी खड़े हैं।
अच्छा,
क्या लगता है कि एक वोट जो है वो कितना ज़रूरी है हमारे देश के लिए या हमारी सरकार के लिए?
बहुत ज़रूरी है, क्यों नहीं। एक वोट से तो बहुत कुछ हो सकता है, हार भी हो सकती है, जीत भी हो सकती है।
हाँ।
इसमें कहने की क्या बात है।
अच्छा,
ये तो हकीकत बात है, एक वोट से तो हार जीत का हर चीज़ का फैसला होता है।
तो कितने सालों से मतदान कर रहे हैं आप?
अब तो जब जब से मतलब उम्र ही हुई है तब से तो वोट डालते ही आ रहे हैं।
डालते ही आ रहे हैं, मतलब काफ़ी साल हो गए हैं।
हम्म हम्म
चलिए, कुछ चेंजेस आए?
चेंजेस क्यों आए? जब से बीजेपी सरकार आई बहुत से चेंजेस आए हैं। ये मेरे चोट लगी थी, आज मेरे पास आयुष्मान नहीं होता तो मैं इलाज भी कहाँ से करवाता। यहाँ तो प्राइवेट वालों ने दस लाख रुपए मांग दिए थे।
अच्छा
आयुष्मान कार्ड से मैं आज ये मेरा हाथ बचा हुआ है।
अच्छा
बहुत सी बहुत सी योजना दे रखी है उन्होंने, क्यों नहीं दे रखी है। मैं तो बहुत ही अच्छा कहूँगा कि बीजेपी सरकार में क्या हुआ, बहुत कुछ हुआ है जो कांग्रेस सरकार में नहीं हुआ। कांग्रेस सरकार ने तो अपना घर भरा है, बीजेपी सरकार ने तो बहुत कुछ करा है। मैं तो अभी बीजेपी को वोट दूंगा, साफ सीधी सी बात। अब कोई कांग्रेस को दे उसको दे, बीजेपी सरकार बढ़िया है।
अच्छा अच्छा। कुछ लोग होते हैं जो वोटिंग वाले दिन छुट्टी मनाते हैं, उनको क्या कहना चाहेंगे आप?
अब भैया देखो, बीच छुट्टी बनाओ, छुट्टी बनाने की क्या है, वोट डाल दो छुट्टी बनाओ। वोट डालने में कितना टाइम लग रहा है? दस मिनट, आधा घंटा, एक घंटा बस, इससे ज़्यादा कौन सा टाइम लग रहा है?
अच्छा, मतलब वोट कुल मिलाकर बहुत ज़रूरी है।
वोट तो ज़रूरी है, तभी तो तुम भारत के कहलाए जाओगे। तुम्हारे को आईडी है, आईडी दी गई है, तभी तो वोट नहीं डालोगे तो, तो फिर बेकार है फिर।
हाँ
तभी तो आईडी तुम्हारे पास रहेगी कि हाँ तुम देश के हो, हिंदुस्तान में रहने वाले हो, फिर क्या फ़ायदा वोट, फिर तो लिस्ट में भी तुम्हारा नाम नहीं आएगा।
ठीक है, मतलब लिस्ट आपको पता है क्या प्रोसीजर रहता है इसका पूरा? लिस्ट निकलती है, नाम होता है।
नाम आता है क्यों नहीं आता है?
अच्छा
अब तुम वोट नहीं डालोगे तो फिर नाम कहाँ से आएगा? फिर नाम चढ़ाया जाता। अब हमारा पिछली बार नहीं नाम नहीं आया घर में, मेरा नाम आया, मैं डाल के आया। अब इस बार सबके नाम चढ़वाए हैं मैंने।
अच्छा, तो आपके घर में कोई बुजुर्ग भी है?
बुजुर्ग नहीं है कोई।
नहीं है। चलिए अंकल से बात करेंगे। अंकल आपका नाम?
मेरा नाम राधेश्याम है।
सर, आप कितने सालों से वोट डाल रहे हैं?
मैं यहाँ पे हल्द्वानी में करीब पच्चीस साल से वोट डाले रहा हूँ।
पच्चीस साल से रेगुलर डाल रहे हैं, कभी छूटा है?
रेगुलर नहीं, जब नम, जब लिस्ट में नाम आता है तो वोट डालते हैं जी।
कभी नहीं छूटा है। वोट डालते ही हैं। तो क्या लगता है कि एक वोट जो है वो कितना ज़रूरी है?
बहुत ज़रूरी है, जो लोग सोचेंगे उसके लिए बहुत ज़रूरी, नहीं सोचेंगे कुछ भी नहीं उनके लिए।
तो उन लोगों को जागरूक करने के लिए आप क्या बोलेंगे कि वोट क्यों करें?
वो तो बता ही रहे हैं हम और कह ही रहे हैं, और जो लोग अच्छा सोचेंगे तो अच्छा ही होगा, और वोट डालना चाहिए, कायदे में मिला है तो वोट आदमी को।
चलिए, इस बार क्या लगता है लोकसभा चुनाव में जनता किस पार्टी पर भरोसा करने वाली है?
और तो पार्टी कोई है नहीं, यही पार्टी दिख रही है, मोदी सरकार।
कौन सी पार्टी? मोदी सरकार। विपक्ष में क्या लग रहा है, कोई है विपक्ष में?
अब तो कुछ भी हो सकता है ऐसा।
अच्छा, नमस्कार सर, आपका नाम?
नमस्कार, राजकुमार।
सर, लोकसभा चुनाव है और इस बार मतदान जो है वो कितनी तारीख को है आपके यहाँ?
उन्नीस तारीख को है, उन्नीस अप्रैल को।
उन्नीस अप्रैल को है। और आपका जो बूथ रहता है वो कहाँ रहता है सर?
ये मंगला पड़ाव, ये मच्छी मार्केट में है।
मच्छी मार्केट में है।
हाँ,
लगभग कितने सालों से आप जो है वो मतदान कर रहे हैं?
कम से कम पचास पचास बावन साल तो हो ही गए
बावन साल। रेगुलर कर रहे हैं?
रेगुलर।
रेगुलर कर रहे हैं।
हाँ,
तो अगर मैं बात करूं कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मतदान के दिन छुट्टी मना लेते हैं या फिर मतदान नहीं करते हैं, तो उन लोगों को आप क्या कहना चाहेंगे कि कितना ज़रूरी है ये?
मतदान करना बहुत ज़रूरी है। मतदान ना करना जो है उनकी जो है हठधर्मी है जो मतदान नहीं करते हैं। मतदान करना बहुत ज़रूरी है। मतदान जो है देश के लिए, एक राष्ट्र हित के लिए प्रेरणा स्रोत है।
तो किस तरह का जो पूरा प्रोसीजर रहता है मतदान वाले दिन, क्या क्या चीज़ें होती है वहाँ पे बूथ में, ये बताइए।
बूथ में क्या सब लोग वोट वोट डालने जाते हैं, वहाँ कर्मचारी लोग बैठे रहते हैं और जो है सीनियर लोगों को जो है सहूलत नहीं, नहीं मिलती है ना।
सहूलियत नहीं मिलती है। किस तरह की सहूलियत?
अब जैसे सीनियर सिटीजन है, कोई किसी के तकलीफ़ है, किसी के घुटनों में तकलीफ़ है, किसी को तकलीफ़ है, तो उस चीज़ को वरीयता नहीं दी जाती है।
अच्छा, लेकिन अब प्रशासन ने पचासी प्लस से जो ज़्यादा बुजुर्ग हैं उन
हाँ, अब पचासी जो सत्तर पचहत्तर साल का है उसकी परेशानी है तो उसको क्या वो अस्सी प्लस ही क्या मान्य है?
हाँ
अब जो सीनियर सिटीजन तो साठ के बाद में सीनियर सिटीजन शुरू हो जाता है, लेकिन उन्होंने पचासी से क्या पचासी से तो जो विकलांग है उनके लिए है।
जी, हम्म चलिए, अब जैसे चुनाव है तो क्या लग रहा है इस बार कौन सा प्रत्याशी का पल्ला भारी रहेगा?
अच्छा, अब प्रत्याशी पल्ला उसी के भरेगा जो सनातन का धर्म का को सनातन के लिए पर काम करेगा, सनातन के लिए प्रभावी रहेगा।
काम करेगा।
सनातन का का कोई जो विरोध करेगा वो विरोध में जाएगा।
नमस्कार।
आपका नाम?
ठाकुर सिंह।
सर उन्नीस तारीख को चुनाव है, वोट देंगे?
देंगे।
कितने सालों से वोट दे रहे हैं?
यहाँ पे तो चौदह पंद्रह साल से दे रहे हैं।
चौदह पंद्रह साल हो गए। उससे पहले देते थे?
मुझसे पहले गांव में रहते थे, वहाँ दे, देते थे।
वहाँ पे देते थे, यहाँ पे देते देते चौदह पंद्रह साल हो गए।
हाँ जी। हाँ जी।
अच्छा, तो किस तरह से नाम जो है वो आता है लिस्ट में?
यहाँ
लिस्ट आती है ना एक नाम की?
लिस्ट, हाँ हाँ, लिस्ट आते हैं, वहाँ से आता है,
हाँ। अच्छा, तो आप आपका कहाँ पे होगा बूथ, पोलिंग बूथ कहाँ पे होगा आपका?
वहीं गोजाजाली में ही है।
वहीं पे ही होता है।
हाँ,
तो क्या लगता है इस बार किसकी जो सरकार है वो बनने वाली है?
सरकार तो वही मोदी जीतेगा।
मोदी जी जीतेंगे?
हाँ जी।
अच्छा, कांग्रेस में क्या कमी है?
कांग्रेस तो कमी तो नहीं है, मतलब वही ज़्यादा सही है मोदी।
अच्छा, मतलब जनता जो है वो भगवा पर भरोसा कर रही है, बीजेपी सही है।
बीजे हाँ, बीजेपी सही है। हाँ जी।
चलिए ठीक है, thank you. नमस्कार, आपका नाम?
नमस्कार जी, मेरा नाम शरद तिवारी।
तो जिस तरह से लोकसभा चुनाव है, आपको पता है कि आपका जो मतदान होगा वो कितनी तारीख को होगा?
उन्नीस तारीख, उन्नीस अप्रैल।
उन्नीस अप्रैल को होगा। प्रत्याशी अगर मैं बात करूँ तो आपको जानकारी है कि प्रत्याशी कौन कौन है?
प्रकाश जोशी, अजय भट्ट।
तो ये कौन कौन सी पार्टी से हैं?
प्रकाश जोशी कांग्रेस से और अजय भट्ट बीजेपी से।
बीजेपी से। कि, कि, लगभग कितने सालों से आप मतदान कर रहे हैं?
मैं बीस साल से कर रहा हूँ, पच्चीस रेगुलर कर।
रेगुलर? रेगुलर कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं सर जो मतदान के दिन छुट्टी मनाते हैं लेकिन मतदान नहीं करते। एक वोट जो है वो कितना ज़रूरी है हमारे देश के लिए?
एक वोट देश के लिए बहुत ज़रूरी है और सभी से मैं निवेदन करूँगा कि हर कोई अपने घर से वोट डालने के लिए निकले। उसके बाद भले ही चाहे घूमने जाना हो जाए, वोट ज़रूर डालें सब, बच्चे से बुजुर्ग तक।
जिस तरह से प्रचार प्रसार अभी चल रहा है, सभी पार्टियों का अपना अलग Youtube चैनल है, तो क्या लग रहा है ये जो मार्केटिंग हो रही है ये बढ़ावा देगी मतदान में?
बिल्कुल देगी, बढ़ावा देगी, इससे फ़र्क पड़ेगा मार्केट में, लोगों को जागरूकता रहेगी कि मतलब वोट डालने जाना है तो उससे फ़र्क पड़ेगा।
चलिए अब ये बताइए कि इस बार पलड़ा किसका भारी रहेगा?
इस बार मोदी सरकार का ही है यहाँ पर, और जो सांसद अजय भट्ट जी वो ही जीतेंगे यहाँ पर।
नमस्कार।
सर आपका नाम?
सी जे सिंह गुरुजी।
सर जिस तरह से लोकसभा चुनाव है और उन्नीस तारीख को मतदान होने वाले हैं, क्या लगता है इस बार किसकी जो सरकार है वो आने वाली है?
सरकार तो बीजेपी की आएगी जी।
बीजेपी की आएगी। अच्छा, विपक्ष में कोई आप देख रहे हैं बीजेपी के?
पक्ष में, इनके विपक्ष में कोई भी नहीं है।
कोई भी नहीं है। तो जिस तरह से लोग जो हैं वो जागरूक नहीं है मतदान को लेकर, आप उन लोगों को क्या कहना चाहेंगे कि एक वोट कितना ज़रूरी है?
एक वोट की कीमत एक लाख से भी ज़्यादा है और वोट का अधिकार सभी को है और सबको देना चाहिए।
जी देना चाहिए।
जी।
तो आपका जो वोट है वो कहाँ पे पड़ता है सर?
मेरा जी जी आई सी स्कूल
जी जी आई सी स्कूल में है। तो जिस तरह से सरकार जो है वो पचासी प्लस से ऊपर के लोगों को सुविधाएं दे रही है, क्या लगता है उससे जो एज ग्रुप है वो कम करना चाहिए?
ना कम होना चाहिए।
कम होना चाहिए।
जी
आपका आपकी आयु पचासी प्लस से ज़्यादा है?
ना, सेवेंटी फाइव।
पचहत्तर है। तो आपको किसी तरह की परेशानी होती है पोलिंग?
नहीं नहीं, कोई परेशानी नहीं,
सुविधाएं सब अच्छी मिलती है?
सब मिल रही हैं।
सर आपका नाम?
जी। मेरा नाम राजेश भोला।
सर कितने सालों से वोट कर रहे हैं?
मुझे हो गए बीस पच्चीस से ज़्यादा ही हो गए, ज़्यादा तीस पैंतीस साल हो गए, पैंतालीस साल की उम्र है।
ज़्यादा ही साल हो गए हैं इस। अच्छा, तो क्या क्या लगता है इस बार जो चुनाव है वो किसके पाले में जाएगा?
इस बार तो फ़िलहाल अभी मोदी जी का ही चल रहा है।
मोदी जी का ही चल रहा है।
हाँ,
अच्छा, तो विपक्ष में कोई नजर आ रहा है या नहीं आ रहा है?
विपक्ष में कांग्रेस ही है।
कांग्रेस है, टक्कर देगी कांग्रेस या एक तरफा जीत होगी?
कांग्रेस टक्कर देगी देगी।
टक्कर देगी। अच्छा, तो ये बताइए मुझे, जो लोग चुनाव में वोट नहीं देते उनको आप क्या कहना चाहेंगे? एक वोट कितना ज़रूरी है?
वोट ज़रूरी है।
हम्म
एक वोट से हार जीत का फैसला है पूरा देश का।
हम्म
देश के लिए वोट देना ज़रूरी है।
अच्छा,
सरकार बनानी है बढ़िया। तो
हम्म तो आपके यहाँ पे वोट कितनी तारीख को है?
हमारे यहाँ उन्नीस को है।
हाँ, उन्नीस को है। आपका पोलिंग बूथ कौन सा है?
हमारा जी जी आई सी काला डूंगी रोड।
अच्छा, काला डूंगी रोड है आपका। तो आप हर बार जाते हैं वहाँ पे वोट देने?
जी।
व्यवस्थाएं कैसी रहती है, ठीक रहती है वहाँ पे?
सही है, हाँ।
सही रहती है? तो देखा आपने, आज हमने आपको दिखाया कि हल्द्वानी की जनता का मतदान को लेकर क्या विचार है। लोगों ने हमें बताया कि एक वोट जो है वो कितना ज़रूरी है। एक वोट से सरकार बन भी सकती है और सरकार गिर भी सकती है। मतदान को लेकर आपकी क्या राय है और क्या आप इस बार मतदान करेंगे और मतदान कितना ज़रूरी है, ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अभी के लिए JJN की इस खास ग्राउंड रिपोर्ट में इतना ही। मैं निशा अपनी सहयोगी पूजा के साथ JJN News Haldwani. नमस्कार।